हेलो गाइस, स्वागत है आपका इस वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Board exam के बारे में कि बोर्ड परीक्षा कब होगी 2021 में और blueprint कब तक आएगा एंड Best of Five yojna इस साल लागू रहेगी या फिर नहीं रहेगी। तो इन तीनों पॉइंट के बारे में हम डिटेल में बात करने वाले हैं। स्टूडेंट्स के रेगुलर कमेंट आ रहे थे, इंस्टाग्राम पर मैसेजेस आ रहे थे कि सर blueprint कब तक आएगा, Best of Five yojna के बारे में बताइए, बोर्ड परीक्षा कब होगी, मार्च में होगी या मई में होगी। तो इन तीनों पॉइंट के बारे में आज आपको पूरी इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है, तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको अपकमिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन टाइम पर मिलती रहे। तो सबसे पहले तो हम बात करेंगे बोर्ड परीक्षा के बारे में कि बोर्ड परीक्षा कब होने वाली है। और सबसे पहले आप सभी को एक चीज़ और बता दूं, अगर आपने अभी तक फेसबुक पे हमारे साथ आप नहीं जुड़े हैं तो फेसबुक पे हमारे साथ जुड़ जाइए, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इसके अलावा इंस्टा और ट्विटर पर भी आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं। वन Study Gear हमारी इंस्टाग्राम ऑफिशियल आईडी है और ट्विटर आईडी भी है, तो वन Study Gear से आप सर्च करेंगे और हमें फॉलो कर सकते हैं। और कोई भी डाउट है या फिर आप कोई भी क्वेश्चन पूछना चाहते हैं तो आप इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे बोर्ड परीक्षा कब होगी। देखिए, बोर्ड परीक्षा को लेकर अभी बहुत सारे वीडियोस यूट्यूब पर अपलोड होंगे कि आपकी बोर्ड परीक्षाएँ मई में होंगी, अप्रैल में होंगी, मार्च में होंगी, इस तरीके से आपको बताया जा रहा है। लेकिन यहाँ पे जो करेक्ट इन्फॉर्मेशन है वो आज मैं आपको देने वाला हूँ। तो सबसे पहले मैं आपको वो एक चीज़ और बता दूँ कि जो MP board है ये पूरी तरीके से cbse को फॉलो करता है और cbse ने अपना थर्टी परसेंट सिलेबस कम किया तो mpboard ने भी किया है। अब cbse के एग्ज़ाम अगर पोस्टपोन्ड होते हैं तो mpboard भी अपने एग्ज़ाम को पोस्टपोन्ड करेगा, बट अभी cbse के एग्ज़ाम पोस्टपोन्ड नहीं हुए हैं। 22 दिसंबर को शाम चार बजे रमेश पोखरियाल निशंक जी जब लाइव आएंगे तो वहाँ पे पूरी इन्फॉर्मेशन मिलेगी कि cbse के Board exam मार्च में होंगे या फिर मई में होंगे। तो वहाँ से अगर cbse के एग्ज़ाम पोस्टपोन्ड होते हैं तो mpboard के एग्ज़ाम भी पोस्टपोन्ड हो सकते हैं। और mpboard के एग्ज़ाम अभी मार्च में होते थे, लेकिन मार्च में ना होकर अप्रैल और मई में कराए जा सकते हैं। लेकिन जो हमारे एमपी के शिक्षा मंत्री हैं उन्होंने भी कहा था कि मार्च में अप्रैल होने की कोई अनिवार्यता नहीं है, Board exam को पोस्टपोन्ड किया जाएगा। हो सकता है अप्रैल में हो जाए या फिर मई में हो जाए, क्योंकि बहुत सारे न्यूज़पेपर में भी न्यूज़ आई थी कि आपके Board exam पंद्रह अप्रैल से होंगे और बहुत सारे न्यूज़पेपर में बताया जा रहा था कि आपके एग्ज़ाम मार्च में होंगे। तो इस तरीके से न्यूज़ आ रही है और स्टूडेंट्स के मन में कन्फ्यूज़न बनी हुई है। लेकिन अभी आप मान के चलिए कि आपके एग्ज़ाम हैं वो मार्च में होने वाले हैं और अपनी तैयारी में आप लोग लग जाइए। अगर पोस्टपोन्ड होते हैं तो आपको न्यूज़ मिलेगी हमारे चैनल के द्वारा, लेकिन अभी तक ऑफिशियली कोई भी नोटिस नहीं आया है कि आपके एग्ज़ाम को पोस्टपोन्ड किया जा रहा है। जब भी आएगा तो आपको ऑफिशियली हमारे चैनल के द्वारा बता दिया जाएगा। तो आप अपनी एग्ज़ाम की तैयारी में लग जाइए। आप मान के चलिए कि आपके एग्ज़ाम मार्च में ही होंगे और आपको उस हिसाब से तैयारी करना है।
और फालतू न्यूज़, फेक न्यूज़ से दूर रहना है, because YouTube पर आपको बहुत सारे वीडियोस देखने को मिलेंगे जिनमें बताया जाता है कि आपके एग्ज़ाम अप्रैल में होंगे, मार्च में होंगे या फिर मई में होंगे। तो इन न्यूज़ से आपको दूर रहना है। तो बोर्ड परीक्षा आपकी अभी तो कोई कंफर्म नहीं है कि अप्रैल में होती है या मई में। अगर cbse के एग्ज़ाम पोस्टपोन्ड होते हैं तो हो सकता है mpboard भी अपने एग्ज़ाम को पोस्टपोन्ड कर दे। इसके ऊपर अभी तक कोई भी ऑफिशियली अपडेट नहीं आया है और ट्विटर पर भी मैंने चेक किया, कहीं पर भी ट्वीट नहीं किया गया है। तो आप मान के चलिए कि आपके एग्ज़ाम मार्च में होने वाले हैं और अगर cbsE के पोस्टपोन्ड नहीं होते हैं तो mpboard के भी नहीं होंगे। इसके बाद हम बात कर लेते हैं blueprint के बारे में कि blueprint कब तक आएगा, क्योंकि स्टूडेंट्स अपनी पढ़ाई नहीं कर पा रहे हैं blueprint के बिना। तो देखिए, blueprint के बारे में अगर हम बात करें तो हेल्पलाइन नंबर आप सभी को डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा सबसे पहली बात, या फिर कमेंट बॉक्स में भी आपको मिल जाएगा। क्योंकि जब मैंने एमपी हेल्पलाइन नंबर पर कॉल किया था तो वहाँ से मुझे इन्फॉर्मेशन मिली थी कि blueprint दिसंबर के लास्ट तक आएगा, और जब मैंने कल कॉल किया था तो मुझे इन्फॉर्मेशन मिली थी कि blueprint इस वीक में आ सकता है। मीन्स एक तरीके से अभी तक तो घुमाया जा रहा है बच्चों को, क्योंकि उनके पास भी पूरी इन्फॉर्मेशन नहीं है। जब ऊपर से कोई भी अपडेट आता है तो वो हमें अपडेट देते जाते हैं। अगर आप भी हेल्पलाइन नंबर पर कॉल करना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में आपको नंबर मिल जाएगा या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी कॉल कीजिए, क्योंकि मेजॉरिटी ऑफ स्टूडेंट्स कमेंट करेंगे तो वहाँ से बात ऊपर तक जाएगी और आपका blueprint जल्द आ सकता है। इसलिए आपको कॉल करना है, नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको नंबर मिल जाएगा। तो blueprint के बारे में तो अभी कोई भी बात कंफर्म नहीं है कि आपका blueprint कब तक आएगा, लेकिन अगर blueprint आना होगा तो दिसंबर में आ जाएगा, दिसंबर के बाद नहीं आएगा। तो दिसंबर के लास्ट तक आ सकता है, चांसेस हैं आने के, बट अभी तक तो नहीं आया है। तो चलिए अब हम नेक्स्ट टॉपिक को कवर करते हैं, Best of Five yojna. तो सबसे पहले हम Best of Five yojna के बारे में समझेंगे कि Best of Five yojna क्या होती है। तो Best of Five yojna के बारे में मैं आप सभी को बता दूं यहाँ पे कि Best of Five yojna क्लास टेंथ के स्टूडेंट्स के लिए होती है और क्लास टेंथ में टोटल छः सब्जेक्ट होते हैं। छः सब्जेक्ट में से टोटल पाँच सब्जेक्ट को लिया जाता है और अगर स्टूडेंट्स जैसे एक सब्जेक्ट में जब उनका रिजल्ट आता है और एक सब्जेक्ट में कम मार्क्स भी हैं तो एक सब्जेक्ट को हटा दिया जाता है और टॉप फाइव जो सब्जेक्ट बचते हैं उनके आधार पर इनका रिजल्ट तैयार किया जाता है। जैसे आप किसी सब्जेक्ट में फेल भी हो गए, साइंस में हो गए, मैथ्स मैथ्स में हो गए, तो आप जो मैथ्स के या फिर साइंस के नंबर हैं उनको ऐड नहीं किया जाएगा। सिर्फ टॉप फाइव सब्जेक्ट जिनमें आप पास हैं उनके नंबर को लिया जाएगा और आप पास कहलाएंगे। इस तरीके से Best of Five yojna ये आपकी होती है। सिर्फ टॉप फाइव सब्जेक्ट के बेस पर आपका रिजल्ट तैयार किया जाता है। तो इसके बारे में हम बात करते हैं कि ये इस साल लागू रहेगी या फिर नहीं रहेगी। तो देखिए, Best of Five yojna इस साल लागू रहेगी, हंड्रेड परसेंट रहेगी, इसको हटाया नहीं जाएगा।
क्योंकि स्टूडेंट्स बहुत सारे फेल हो सकते हैं, इसीलिए इस योजना को चालू किया गया था। क्योंकि जब ये योजना चालू नहीं हुई थी तो बहुत सारे स्टूडेंट मैथ्स में, साइंस में फ़ेल हो जाते थे, इस वजह से इस योजना को चालू किया गया था और टॉप फाइव बेस्ट फाइव सब्जेक्ट के आधार पर रिजल्ट तैयार किया जाता है। तो ये योजना 2021 में भी लागू रहेगी, because अभी तक इसको हटाया नहीं गया है और आगे भी इसको हटाया नहीं जाएगा, तो इस साल लागू रहने वाली है। तो किसी भी स्टूडेंट्स को टेंशन नहीं लेना है। और इसके अलावा अगर कोई डाउट है, क्वेरीज है, तो आप इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हैं या फिर कमेंट भी कर सकते हैं। और इंस्टाग्राम पे अगर आप लोग ने अभी तक फॉलो नहीं किया है तो प्लीज़ वहाँ पर फॉलो कर लीजिए। और इसके अलावा आपने हमारा सेकंड चैनल अभी विजिट नहीं किया है जिसका नाम है studyjankari, उसकी लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगी। studyjankari पर आपको एग्ज़ाम न्यूज़ मिलेगी, Board exam से रिलेटेड जो भी लेटेस्ट अपडेट आते हैं वो आपको उस चैनल पर देखने को मिलेंगे। इसके अलावा स्टडी मटेरियल भी आपको वहाँ पर प्रोवाइड कराया जाएगा, तो आप studyjankari पर विजिट कर सकते हैं और उसको सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए आज के इस वीडियो को यहाँ पर समाप्त करते हैं। अगर वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए।